आपने पहाद आहा एटीव इंडिया एटीव इंडिया मंदे आपने स्वाब रता है साब आमिया अच्छा ठाड़क धना मुझें आपने स्वाब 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 आ परभनी परतिनी दी सुमित्रा टोड एटीवी इंडिया इस चिला रहे हूँ मैं सोच दियू महीं चुप हो जाओं वामनेजी का आहंत्रत मिला और वह मुझे आहंत्रत किया यहाँ अब सब के बीच में अधीन परत जाने दो मैं बहुत दीज थी क्योंकि बहुत ही अच्छे काम करने वाली इंसान है वो मैं इस मंच में सभी लोगों का शुक्रियादा करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ इतना अच्छे कर से स्वादस किया और आपकी जो घामले जी है उनके बारे में जितना बोले उतना कम है मतलब सोचिए कि जब वो राजनीती में आने को कोशिश कर रहे थे तो बहुत कठे नायों का सामना करना पड़ा लेकिन दिन रात अठरा घंते बीस घंते एक-एक करके काम कर-कर करके उन्होंने हार नहीं मानी बैर को हर गाँ से जोड़ दिया है कहीं लोडों का काम तो कहीं मेडिकल का काम, कहीं एड्यूकेशन का काम, शिक्षत हरें को दिलवाने की कोशिश और ये कोशिश हर चीज में वो एक जीत में बदल देते हैं वो बुदुर्गों का महिलायों का इतना सम्माल करते और युवा पीडी का तो और उनका अलगी कुछ केमिस्ट्री है मतलब मानना पड़ीगा उनको उसे मंबई लेके जाना, आपरेशन करवाना और फिर मंबई से वापस सही सलामत पूरका पूरा कैर करके वापस लेके आना ये बहुत ही महान काम है बहुत कम लोग ऐसे सोचते हैं तो कि अगर आपकी आखों की रोशनी चली जाएं तो आप क्या देख पाऊंगे तो ये इतनी बड़े गिफ्ट देते हैं लोगों को इतना मतलब में हैरान हो इतनी खुपसरत रोड है यहां पर ऐसा लगता है कि एक फॉरण कंट्री के रोड है तो मैं बहुत खुश हूँ ये सब अच्छे अच्छे काम मामी जी की देखने की बाद और हर साल मेरी यही प्रात्मा रहेगी कि मुझे गसेरा के दिल नहां बुलाईए और हमेशा गदर मचाएए ये